हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, मैं अनीत चोहन और आप सब को मेरी नमस्ते, आज हम बनाएंगे दूस से खोया, जिसे माबा भी बोलते हैं, और अगर आपको मेरी ये रस्पी पसंद आए, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन करें, जिससे की मेरी आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें, और जो मेरे चैनल पर नए हैं, वो भी लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें, तो चलिए शुरू करते हैं, यह हमने एक किलो दूद लिया है, यह एक किलो दूद लिया है, और इसको हम पहले सबसे पहले उबालेंगे, अब देखिए, दूद में उबाला गया है, और हम इसको अब कंटीनू चलाएंगे, जो कि यह नीचे तले में ना लग जाए, इसलिए इसको दूद को हम चलाते रहेंगे, देखिए, थोड़ा दूद कम हो गया, उबलू बल कर, यह देखिए, वह यह बनने लगा है, और गाड़ा हो गया है, अब इसको हम पकाई में, यह देखिए, मावा त्यार हो गया है, और दानेदार बना है, इससे बनाने के लिए, एक से डेड़ घंटा लग जाता है, अब हम गयास बन करेंगे, और इससे ठंडा होने देंगे, यह देखिए, हमारा कितना बड़िया, दानेदार मावा बना है, और बहुत ही बड़िया मावा बना है, यह कम से कम, 250 ग्राम मावा निकल गया है, एक किलो दूस से,